हेलो गाइस, मैं t.k sinha आज आप लोगों के लिए NTPC और SSC का फेवरेट क्वेश्चन जो उसमें आता ही है उसको लेकर आया हूं। और उसका हेडिंग है भाजकों की गुणकों की कुल संख्या, गुणनखंडों की कुल संख्या। तो क्या देखें, भाजकों की कुल संख्या, भाजकों की कुल संख्या। जैसे कहीं पे आ, ऐसे दिया हो, दो का पावर तीन, तीन का पावर दो, पाँच का पावर दो, और पूछे इसके भाजकों की संख्या बताओ। या क्वेश्चन को ऐसे भी दे सकता है, कितनी संख्याओं से एक सौ चौवालीस कटेगा। मान लो एक क्वेश्चन ही है, दूसरा क्वेश्चन एक सौ चौवालीस कितनी संख्याओं से कटेगा। क्वेश्चन को समझना बहुत जरूरी है कि कह क्या रहा है। तो कह रहा है एक सौ चौवालीस कितनी संख्याओं से कटेगा। अगर हम लोग लिखते तो एक से कटेगा एक सौ चौवालीस बार में, दो से भाग दे दो बहत्तर बार में, तीन से कटेगा तीन से उसको भाग दो, तीन चौका बारह, तीन अट्ठे चौबीस, चार से कटेगा चार गुना चार तिया बारह, चार छक चौबीस, पाँच से नहीं कटेगा, छः से छः दूना बारह, छः चौका चौबीस, सात से नहीं कटेगा, आठ से कटेगा अठारह, नौ से सोलह नमा एक सौ चौवालीस, उसके बाद दस से नहीं कटेगा, ग्यारह से नहीं कटेगा, बारह से कटेगा, बारह गुना बारह एक सौ चौवालीस। अब ध्यान दीजिए, इसको इस फॉर्म में भी लिख सकते हैं। मैं ये दिखाना चाह रहा हूँ, काउंट करते तो अगर इसको हम काउंट करें तो देखें कितना आ रहा है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह, ये टर्म दो दो बार है तो एक ही बार काउंट करेंगे, पंद्रह, यानी पंद्रह संख्याओं से एक सौ चौवालीस कटेगा। अब अलग अलग ढंग से ये railway के NTPC में ग्रुप डी में कई बार क्वेश्चन आया, इसके गुणनखंडों की संख्या बताओ, इसके सम गुणकों की संख्या बताओ, इसके विषम गुणकों की संख्या बताओ। तो आज का हमारा टॉपिक यही है कि सम गुणक कितना होगा, विषम गुणक कितना होगा। अब ये लाइन तो समझ में आ गया कि एक सौ चौवालीस कितनी संख्याओं से कटेगा, तो एक सौ चौवालीस पंद्रह संख्याओं से कटेगा। इस पंद्रह, ध्यान देना, पंद्रह संख्याओं में एक एक भी है और दूसरा वो संख्या स्वयं भी है। क्वेश्चन फिर उससे आगे बढ़ता है, एक और स्वयं को छोड़कर कितनी संख्याओं से कटेगा। तो ऐसा कोई भी क्वेश्चन रहेगा ना तो चुटकी बजाते हुए हम लोग सॉल्व करेंगे। देखते हैं।
आगे गुणनखंडों, गुणकों, भाजकों की कुल संख्या। अलग अलग नाम रहेगा, घबराएंगे नहीं, समझ लेंगे। फैक्टर्स, डिवाइजर्स, गुणनखंड, गुणक, भाजक। अब पहले देखें अगर फैक्टर फॉर्म में है तो कैसे निकलेगा। तो यदि फैक्टर्स, यदि प्राइम फैक्टोराइज करने पर, ऐसे लिखें, प्राइम फैक्टोराइज करने पर ए का पावर x, बी का पावर y और c का पावर z आता हो, तो गुणकों की कुल संख्या, गुणकों की कुल संख्या क्या होगा? तो power plus one, power plus one, P मतलब पावर लिख दे रहा है एक जगह, power plus one into power plus one, यानी जो भी पावर है ना, power plus one into power plus one into power plus one. अब पावर यहाँ क्या है, x है, तो x plus one into y plus one into z plus one, और ये क्या होगा, फैक्टर्स की कुल संख्या, फैक्टर्स की कुल संख्या, यानी इतनी संख्याओं से कटेगा। तो देखें एक छोटा सा एग्जाम्पल्स हम लोग कैसे इसको ये समझें, ठीक है। यहाँ दो का पावर पाँच, तीन का पावर चार, पाँच का पावर चार, सात का पावर दो दिया गया है, तो हम लोग को बेस से मतलब नहीं है। यहाँ लिख लीजिएंगे, बेस से मतलब नहीं है, बेस से मतलब नहीं है, यानी बेस को छोड़ देना है। पावर प्लस वन, इसके गुणनखंड होगी, यानी ये सब मल्टीप्लाई करते थे एक नंबर आता, तो ये कई ढंग से पूछता है, या तो नंबर दे दिया, कह दिया कितनी संख्याओं से कटेगा, या ये प्राइम फैक्टराइज कर दिया है, तो प्राइम फैक्टराइज कर दिया तो इस फॉर्मेट में अगर आया तो पूछ रहा है। तो देखें पावर प्लस वन, यानी पहला क्वेश्चन में पावर है कितना, five plus one into four plus one into फिर four plus one into two plus one, यानी छः गुना पाँच गुना पाँच गुना तीन, पच्चीस छक्के डेढ़ सौ, पंद्रह तिया पैंतालीस, चार सौ पचास।
समझ में आया कि यहाँ पावर क्या था, पाँच, तो power plus one into power plus one into पहले देख लेना ये सब प्राइम फैक्टर है कि नहीं। अगर प्राइम फैक्टर नहीं है तो हम लोग प्राइम फैक्टर में पहले इसको बदल लेंगे, ठीक है। तो पाँच जोड़ एक, चार जोड़ एक, चार जोड़ एक, दो जोड़ एक, गुना किया छः गुना पाँच गुना पाँच गुना तीन, पाँच तिया पंद्रह, छः के नब्बे, नौ पचे पैंतालीस, चार सौ पचास। ध्यान से समझना, चार सौ पचास संख्याओं से ये कटेगा जो ये नंबर आएगा गुना करने के बाद। या इसके कुल कितने गुणज हैं, गुणकों की संख्या बताओ तो 450 गुणक है, इसके गुणनखंडों की संख्या बताओ तो 450 हुए। ऐसे ही सेकंड का क्या होगा, जल्दी से जवाब दीजिए आप लोग, जल्दी बनाइए अपने अपने कॉपी पे। यहाँ बेस से फिर मतलब नहीं है, फटाफट। तो दो जोड़ एक, गुणकों की संख्या पूछ रहा है, कितने फैक्टर्स है, कितने गुणन होंगे, तो दो जोड़ एक तीन, चार जोड़ एक पांच, दो जोड़ एक तीन, चार जोड़ एक पांच, पांच तिया पंद्रह, पंद्रह गुना पंद्रह दो सौ पच्चीस। जी हाँ, सेकंड का आंसर आया दो सौ पच्चीस। एकदम आसानी से क्वेश्चन बन रहा है, सेकेंडों में जवाब दे पा रहे हो। क्वेश्चन को केवल समझना है, नहीं तो भूल गए तो फिर खत्म। क्वेश्चन आज हम लोग इसका सारा डिटेल्स, भले ही एक क्वेश्चन आता है एग्जाम में, लेकिन कितने ढंग से आ सकता है आज सब हम लोग देखेंगे। यहाँ बताइए सब लोग जल्दी से बताओ, सबसे पहला कमेंट किसका आ रहा है वो देख रहे हैं। सबसे पहला कमेंट जिनका भी आ रहा है वो देखें, बना रहे हैं। मैंने बोला था पेन कॉपी लेकर के बैठिए और आप बना सकते हैं। तो तीन और एक चार, चार और एक पाँच, चार और एक पाँच, तीन और एक चार, पच्चीस चौका सौ गुना चार, चार सौ, चार सौ फैक्टर हुए। गुणनखंडों की कुल संख्या चार सौ। एक चीज और मैं बतला दूं, इसमें एक भी है और वो संख्या स्वयं भी है। कितने फैक्टर हुए? चार सौ। तो एग्जाम में केवल ये नहीं क्वेश्चन आता है कि गुणनखंडों की संख्या बताओ, एग्जाम में ये आएगा समगुणकों की संख्या बताओ, या आया हुआ है कि विषम गुणकों की संख्या बताओ। Ssc के एग्जाम में, जीडी के एग्जाम में भी पूछा है सम गुणकों की संख्या बताओ, विषम गुणकों की संख्या बताओ, कैसे बनाएंगे। आगे देखते हैं क्वेश्चंस। ये विषम गुणकों की कुल संख्या।
Total number of odd. तो अभी हम लोग देखें टोटल निकालना है तो power plus one, power plus one, power plus one सबको गुना कर दिए। लेकिन विषम पूछ रहा है तो विषम प्लस का, विषम का पावर प्लस वन, यानी देखें इसमें सम एक नजर आ रहा है तो जो सम नजर आ रहा है ना उसको छोड़ दो। जब विषम पूछे तो इसको छोड़ दो। अब बताओ तो यहाँ पावर प्लस वन कितना होगा, दो जोड़ एक तीन। कंफ्यूजिंग है, ध्यान रखना, याद रखना। अगर विषम पूछ रहा है तो सम, सम मतलब इवन, इवन मतलब दो चार छः, तो एक ही प्राइम नंबर होता है इवन, वो है दो, तो ये दो को छोड़ दिया। अब बताओ तो यहाँ पावर दो है तो दो जो ये तीन कहाँ से आया, टू प्लस वन, फिर ये इंटू थ्री प्लस वन, फिर ये इंटू फोर प्लस वन, यानी तीन गुना चार गुना पाँच, पाँच चौका बीस तिया साठ, यानी इसके कुल गुणकों की संख्या जो कि विषम है, जो कि ऑड है, कितना होगा साठ। इसमें आ जाए, यहां भी क्या पूछ रहा है, विषम गुणकों की संख्या। जल्दी से आप लोग बनाओ, पहला कमेंट देखें किस कितने लोगों का बन रहा है। विषम पूछ रहा है, सम को छोड़ना है, विषम पूछ रहा है, सम को छोड़ना है, जल्दी करें। इसको छोड़ दिया फटाफट। चार गुना पांच गुना चार, मैं कमेंट में देखूंगा किसका कमेंट पहले आया है, और वहां अपना नाम भी देंगे कि किसने आ, सबसे पहले अपना आ, आंसर दिया। पांच चौका बीस चौका अस्सी। दिमाग से यह हटा दो कि आप maths में कमजोर हो, जो कमजोर हैं उनका भी maths बहुत अच्छा होगा क्योंकि मैं आपके साथ हूं। क्लियर? यहां भी जल्दी से बनाइए, थर्ड भी सबसे पहले आंसर आना चाहिए, सबसे पहले आंसर आना चाहिए, जल्दी कीजिए। थर्ड, मजा आ रहा है? इतना बड़ा बड़ा क्वेश्चन ऐसे समझे नहीं होंगे, ध्यान नहीं दिए होंगे, होंगे आज तक, और ये क्वेश्चन एग्जाम में आता है, आया हुआ है, तो बेस से मतलब नहीं है पहला चीज, दूसरा इवेन से मतलब नहीं है। अब इसका पावर दो जोड़ एक तीन, तीन जोड़ एक चार, दो जोड़ एक तीन, चार तिया बारह तिया छत्तीस है ना। सेकेंडों में जब आप देखने के साथ आप जवाब दे सकते हो। इसका आंसर क्या आया, छत्तीस। जी हाँ, देखते हैं कितने लोगों का पहले मैसेज आया है कमेंट बॉक्स में, मेरे को वो देखना है। सबसे बड़ी बात, आपके कमेंट का जवाब भी मिलता है।
आगे देखें सम गुणकों की संख्या। पहले हम लोगों ने देखा विषम यानी टोटल गुणक तो होगा ही, फैक्टर होगा, गुणक होगा या गुणनखंड होगा, उसमें विषम भी होगा और सम भी होगा। विषम मतलब एक, तीन, पाँच, सात, नौ जो दो से नहीं कटता है, और सम मतलब जो दो से कटता है, दो, चार, छः, तो कितने सम फैक्टर हैं ये एग्जाम में आता है। अगर तो सम फैक्टर है तो भी हमको बेस से मतलब नहीं है। अगर सम वाला पूछ रहा है तो सम यहां लिख लो तीन, इसका पावर इसमें प्लस वन मत करना, इसको तीन लिखा और पावर दो है तो दो जोड़ एक, चार जोड़ एक, छह जोड़ एक, सबको गुना कर देंगे, तीन गुना तीन गुना पाँच गुना सात, तीन तिहाई नौ, नौ पचे पैंतालीस, सात पचे पैंतीस, सात चौका अट्ठाईस, तीन इकतीस, तीन सौ पंद्रह। तीन सौ पंद्रह इवन फैक्टर हुए, यानी इवन फैक्टर भी ऑड फैक्टर भी। इवन मतलब सम गुणक विषम गुणक। सौ में निन्यानवे परसेंट लोग इसमें गलती कर जाते हैं, उनको समझ में नहीं आता है। आप लोग भी पढ़ रहे हो, अपने आपस में ही दोस्तों में ही चर्चा करके देख लेना, उन लोगों से भी नहीं बनेगा, या बनाते हैं तो गलत। फिर क्या हम लोग ध्यान दिए, अगर सम निकालना है तो सम का पावर लिख लिया, इनटू पावर इनटू, उसके बाद इससे मतलब नहीं है, पावर लिख लेना, उसके बाद इससे मतलब नहीं है, power plus one, power plus one, power plus one, सबको गुना कर दिया। यहाँ बताओ, यहाँ क्या है, दो का पावर नौ है, नौ लिख लिया। अब आगे बोलिए, चार जोड़ एक, बोल करके प्रैक्टिस करते जाओ, चार और एक पांच, फिर चार जोड़ एक पांच, फिर पांच जोड़ एक छह। ये नौ कहां से आया, ये नौ सीधा सीधी ये उठ करके आ गया, कोई दिक्कत नहीं, नौ वैसे ही आ गया, और बाकी power plus one into power plus one into power plus one, तो पांच पचे पच्चीस, पच्चीस छक्के डेढ़ सौ और पंद्रह नमा एक सौ पैंतीस, यानी आंसर तेरह सौ पचास। क्लियर? नौ गुना पाँच गुना पाँच गुना छः, पच्चीस छक्के डेढ़ सौ, पंद्रह नमा एक सौ पैंतीस। अब यहाँ देखें, यहाँ गौर करें, उस ढंग से नहीं दिया है, ये देख ध्यान दो, प्राइम फैक्टर नहीं है। सब लोग इस क्वेश्चन को ध्यान से देखना, दो नहीं, हम लोग क्या जानते हैं, केवल दो प्राइम नंबर है, जो इवन है, तो इसको पहले कन्वर्ट करेंगे। तीन का पावर तीन गलत कराने के लिए दे दिया, अब ये दो का पावर दो गुना तीन कर लो, दो दूना चार, पच्चीस को पाँच का पावर दो गुना दो कर लो, इंटू सात का पावर चार कर लेंगे। अब ये हो गया तीन का पावर तीन, दो का पावर छः, पाँच का पावर चार, सात का पावर चार। मैं निकालना क्या है, समगुणकों की संख्या। क्या निकालना है, समगुणक। तो सम के लिए क्या करेंगे, जो सम वाला है ऐसे ही छोड़ दो, छः और तीन जोड़ एक चार, चार जोड़ एक पाँच, चार जोड़ एक पाँच, मतलब ये छः जो है ये ऐसे ही छोड़ दिया। अब तीन जोड़ एक चार, चार जोड़ एक पाँच, फिर चार जोड़ एक पाँच, पाँच पच्चे पच्चीस चौका सौ, ये आ गया छः सौ। तो इस ढंग से बहुत आसान है। अगर फैक्टर दिया हुआ है तो केवल power plus one into power plus one into power plus one. साथ में ये भी देखना होगा जो लास्ट में गलत कराने के लिए दे दिया गया था कि प्राइम नंबर नहीं है तो आप उसको प्राइम नंबर में बदल लो। अगले क्लास में हम लोग पढ़ेंगे कि प्राइम नंबर से रिलेटेड कितने टाइप का क्वेश्चन आता है और वो क्वेश्चन भी नहीं छूटना चाहिए। चले तो हम लोग अगला क्वेश्चन देखें। जरूरी नहीं है कि उस ढंग से क्वेश्चन दिया हो जैसे हम लोगों ने देखा। ऐसे भी एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चंस है, क्या लिखा है, एक और स्वयं को छोड़कर 110 25 के कुल कितने गुणनखंड है। अब देखो गुणनखंड तो पूछ दिया लेकिन फैक्टर फॉर्म में नहीं है, तो हम लोगों को पहले प्राइम फैक्टराइज करना होगा, उस फॉर्म में लाना होगा, फिर power plus one power plus one. तो देखें 110 25, आप केवल प्राइम नंबर से भाग देना, प्राइम नंबर और जो ही नहीं कि पहले तीन से ही दें, आप पाँच से भी पहले भाग दे सकते हो। तो देखें पाँच से भाग दिया तो पाँच दूना दस, पाँच दूना दस, पाँच पचे पच्चीस, फिर पाँच से भाग दिया पाँच चौका बीस, पाँच चौका बीस, पाँच इकाई पाँच। अब लग रहा है कि तीन से कटेगा, चार चार आठ और एक नौ, नौ आ रहा है तो तीन से भाग दे दो, तीन इकाई तीन, तीन चौका बारह, तीन सत्ते इक्कीस। फिर लग रहा है तीन से कि सात से लग रहा है, सात से कटेगा, सात दूना चौदह, सात इकाई सात। मैं ये दिखाना चाह रहा हूँ ऑर्डर कुछ भी हो सकता है, ठीक है, तीन हो सात हो, लेकिन प्राइम नंबर होना चाहिए। क्या होना चाहिए, प्राइम नंबर होना चाहिए। अब ये नहीं कि पहले पाँच से दे दिए तो सर गलत हो गया, नहीं, तीन से दो पाँच से दो कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो हम लोग क्या लिखेंगे, पाँच कितनी बार है, ऊपर से नीचे तक देख लो, पाँच दो बार है, तीन कितनी बार है, दो बार है, सात कितनी बार है, सात दो बार है। तो बताओ बेस से मतलब नहीं है।
बेस से मतलब नहीं है। पावर प्लस वन, तीन गुना तीन गुना तीन, तीन तिहाई नौ तिया सत्ताईस, सत्ताईस आंसर होगा। सम गुणक होगा क्या इसमें? इसमें सम नंबर है ही नहीं, जब सम फैक्टर है ही नहीं तो सम गुणक कहाँ से होगा, इसलिए ये क्वेश्चन नहीं होगा। अब विषम गुणक यानी जो बचा वो सब तो विषम ही गुणक हो रहा है, तो विषम गुण को आप ऐसे भी देख लो ना, 110 25 क्या दो से कटेगा, चार से कटेगा, छः से कटेगा, तो जब दो से कट ही नहीं रहा है तो किसी भी सम संख्या से नहीं कटेगा, ठीक है। और ये तीन तिहाई नौ तिया सत्ताईस, यानी कुल सत्ताईस विषम गुणकों की संख्या सत्ताईस। या अब क्वेश्चन ये देखो, कह रहा है क्या एक तथा स्वयं को छोड़कर, अगर कुल पूछता तो कुल सत्ताईस, लेकिन एक तथा स्वयं को छोड़कर, तो यहां ध्यान देना, अगर एग्जाम में ऐसे आ गया कि एक तथा स्वयं को छोड़कर, तो हम लोग क्या करेंगे, सत्ताईस में से एक और एक घटा देंगे दो, आंसर होता पच्चीस, आंसर होता पच्चीस। ये भी समझ में आ गया कि सम होगा कि नहीं, यहीं से मालूम हो गया, फैक्टर है ही नहीं, तो जब फैक्टर नहीं है तो सम होगा नहीं, तो जो होगा वो सब विषम होगा। चलें अगला क्वेश्चन देखें, चौदह हजार चार सौ के सभी गुणनखंडों की संख्या ज्ञात करें। यहाँ लास्ट में जीरो है, लग रहा है कि सम गुणक भी होगा, आप विषम गुणक भी होगा, लेकिन हम लोग को क्वेश्चन क्या कर रहा है, सभी गुणन गुणकों की संख्या, तो चौदह हजार चार सौ को प्राइम फैक्टराइज करेंगे, चौदह हजार चार सौ को प्राइम फैक्टराइज करेंगे, दो से दो सत्ते चौदह, दो दूनी चार, फिर दो से ये छत्तीस सौ, फिर दो से ये अठारह सौ, फिर दो से ये नौ सौ, फिर तीन से तीन सौ, फिर तीन से सौ, फिर मान लो पाँच से बीस, फिर पाँच से चार, फिर दो से दो, यानी एक सौ चौवालीस सौ को दो का पावर छः, दो छः बार हो गया, तीन का पावर दो और पाँच का पावर दो लिख सकते हैं। अब बेस से मतलब नहीं है, पावर जोड़ एक सात गुना तीन गुना तीन, नौ सत्ते तिरसठ, टोटल तिरसठ संख्याओं से कटेगा। अब इसमें सम गुणक कहता, मान लो ये तो कुल हो गया, कुल। अगर क्वेश्चन कहता सम गुणक, आगे से कभी गलत नहीं करेंगे आप लोग, आ, ये ध्यान में रखना। सम गुणक कहे, आप अपने कहीं भी ग्रुप में अब पूछ लो, मैक्सिमम को नहीं आ रहा है, सब फंसेंगे। सम गुणक कहे तो क्या करेंगे, छः लिख लो, सम वाले का पावर लिख लो, गुना तीन गुना तीन, तीन तिहाई नौ छक चौवन। अगर विषम गुणक कहे तो सम वाले को छोड़ दो, तीन गुना तीन, power plus one, power plus one, तीन तिहाई नौ। अब जोड़ लो, चौवन और नौ तिरसठ हो गया, यही टोटल। तो आज जो हम लोग देखे बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स था और इसको अच्छे से देखेंगे। जहां दिक्कत हो जरूर पूछो, लाइक जरूर करो, शेयर जरूर करो, ज़्यादा से ज़्यादा अपने ग्रुप के दोस्तों के बीच में इसको फैलाओ। हम लोग बहुत जल्द चैप्टर वाइज पे आएंगे और उसके डिमांड के लिए आप मैसेज भी करो, आ, कमेंट्स करो, क्या डिमांड आपका है वो हम पूरा करेंगे, आगे बढ़ेंगे। Thank you.